Capital smart city overseas prime one, इस वक्त डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है as of first week of October 2023। इस वीडियो में ओवरऑल पूरे सेक्टर में या पूरे डिस्ट्रिक्ट में जिस जिस सेक्टर में जो जो डेवलपमेंट हो रही है उसके हवाले से अपडेट करूंगा। राइट now जी ब्लॉक की फुटेज देख रहे हैं। जी ब्लॉक में जो वन कनाल के विलाज हैं उनमें जो स्ट्रीट फाइव फेसिंग विलाज हैं उनमें मोस्टली विलाज ऐसे हैं जिनका ग्रे स्ट्रक्चर जो है अपनी फिनिशिंग स्टेज पे आ गया है, यानी कि सेकंड फ्लोर की जो लेंटर है या फर्स्ट फ्लोर की लेंटर है वो डल गया है। बाकी जो ओवरऑल सेक्टर सेक्टर जी, इसमें दस मरला के प्लॉट थे, तमाम के तमाम प्लॉट डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल है। इनमें कोई ऐसा प्लॉट नहीं है जो नॉन डेवलप हो और नॉन पोजेशनेबल हो। Overseas Prime वन में जो मेन कंसर्न है या लिटिगेशन का इशू है वो इसके राइट साइड पे एक्सेस रोड एक्सेस रोड वन के लेफ्ट साइड पे, अगर आप chakri road से एंटर होते हैं तो आपके लेफ्ट साइड पे जो एरिया आता है जिसमें जे के एल एम ये चार सेक्टर्स हैं, उनमें थोड़े से लिटिगेशन के इश्यूज हैं कि वहाँ पे डेवलपमेंट अभी नहीं हो रही। बाकी जितना सेक्टर है वो ऑलरेडी डेवलप्ड है। सेक्टर ई की बहुत सारे मेंबर पूछते हैं कि सेक्टर ई में क्या अपडेट के स्टेटस है, तो सेक्टर ई की जो ओवरऑल लैंड की लेवलिंग है वो तो हो चुकी है, बाकी स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान ड्रॉ होना, फिर अंडरग्राउंड सेवरेज, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी और बाकी स्ट्रीट्स का कारपेट होना वो उस ब्लॉक में बाकी है सेक्टर ई में भी। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो सेक्टर ई से बिल्कुल एडजेसेंट सेक्टर डी है जहाँ पे सात मरला के प्लॉट्स हैं। जिन मेंबर्स ने वहाँ पे सात मरला के प्लॉट लिए हुए हैं उनमें से अभी तक किसी ने पोजेशन का आगाज़ नहीं किया, यानी कंस्ट्रक्शन का आगाज़ नहीं किया। तो मेरा ख्याल सोसाइटी की तरफ से थोड़ा सा डिले आया होगा कि जब तक ये वाला सारा सेक्टर जो है उसमें कोई ना कोई कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं करता या मेंबर्स की तरफ से जनरली सेक्टर ई में पोजेशन अप्लाई नहीं होता, तो शायद वहाँ पर थोड़ा सा डिले हो। लेकिन इन जनरल वहाँ पर लैंड एंड तमाम बाकी जितने मामला हैं सब कुछ क्लियर हैं। सेक्टर जी की अगर हम बात करें तो सेक्टर जी जो है सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट सेक्टर है, क्योंकि एंट्रेंस गेट नंबर वन से जैसे ही आप एंटर होते हैं तो आपके राइट साइड पे सेक्टर जी आता है। और सेक्टर जी के मेन बुलेवर्ड पे थर्टी एट विलाज हैं एक कनाल के, जिनका स्ट्रक्चर आपको फिजिकली नज़र भी आ रहा है। ये इस वक्त साइट पर रेडी हो रहे हैं। सोसाइटी का प्लान ये है कि इन विलाज को मोस्ट प्रॉब्ली रेडी करने के बाद, यानी जब रेडी टू मूव होंगे, जब कीज़ आप पकड़ा सकते हो मेंबर को, उस वक्त सेल किया जाएगा। राइट now इनमें से कोई विला भी ऐसा नहीं है जो सेल में मौजूद हो। बैकड्रॉप में आपको जो वाटर टैंक नज़र आ रहा है ये सेक्टर ई का है, और सेक्टर ई की जो लैंड है बस वो थोड़ी सी लेवल हुई है, कॉम्पैक्ट हुई है। बाकी सेक्टर ई में सच कोई काम नहीं हुआ। सेक्टर जी की बात करें फुल डेवलप्ड है। सेक्टर एच बिल्कुल एडजस्टेंट है, लेकिन वो भी सारा इसी तरह से है सेक्टर ई की तरह का, लेकिन मोस्टली सारा पार्ट जो है वहाँ पर स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान क्लियर हो गया है और बहुत सारी स्ट्रीट्स की कारपेट भी हो गई हैं। सेक्टर एफ की अगर बात करें तो सेक्टर एफ का भी इस तरह से है कि सेक्टर एफ में जहाँ पे दो कनाल और चार कनाल के प्लॉट्स हैं वो एरिया तो फुली डेवलप्ड है और फुली पोजेशनेबल है। जहाँ तक बात है कनाल के प्लॉट्स की तो उनके भी स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान ड्रॉ हो गया है, लेकिन स्ट्रीट्स की कारपेटिंग जो है वो भी बाकी है। तो सबसे ज़्यादा जो सेक्टर डेवलप्ड है उनमें सेक्टर जी आता है और सेक्टर डी आता है कि जहाँ पे हर एक चीज़ मुकम्मल है। आपकी बेसिक जो सबसे पहला काम होता है अंडरग्राउंड सीवरेज का होता है वो मुकम्मल है। उसके बाद आपके अंडरग्राउंड जो इलेक्ट्रिसिटी का काम होता है वो भी मुकम्मल है। उसके अलावा अंडरग्राउंड आपकी जो ऑप्टिकल फाइबर और बाकी काम होते होने होते हैं इंटरनेट वगैरह के, वो काम भी ऑलरेडी यहाँ पे मुकम्मल है।
यहाँ तक कि इस ब्लॉक के अंदर, इन दोनों ब्लॉक्स के अंदर प्रॉपर जो स्ट्रीट की स्ट्रीट लाइट्स होती हैं वो भी इंस्टॉल हो चुकी हैं। तो मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में मेंबर्स जब यहाँ पोजेशन अप्लाई करके रहना शुरू करेंगे, घर बनाना शुरू करेंगे, तो उन्हें किसी किस्म का कोई मसला दरपेश नहीं होगा, क्योंकि अब आपको एक ऐसी जगह पर प्रॉपर्टी मिल रही है या ऐसी जगह पर प्रॉपर्टी आपकी आ गई है कि जहाँ पर सोसाइटी ने आपको साढ़े तीन साल के payment plan पर प्रोडक्ट को सेल किया था। अब जितना भी प्राइम ब्लॉक है वो साढ़े तीन साल के payment plan पर सेल हुआ था और अभी सोसाइटी की तरफ से ऑलमोस्ट I think एक साल बाद ही पोजेशन ऑफर कर दिया गया था। मेरा ख्याल है कि October 2021 में ऑफर किया गया था इस ब्लॉक को और एक साल के अंदर अंदर by the end of 2022 ये सारा ब्लॉक रेडी था। यानी सारा ब्लॉक नहीं, लेकिन A B C, A block तो सेल ही नहीं किया था, B C D E F G H ये जो सेक्टर्स हैं ये रेडी थे। जहाँ तक बात है कि प्राइम ब्लॉक के आगे जे के एल एम की, तो उनका मैं पहले भी वीडियोस बना चुका हूँ, मैं दोबारा अपडेट करता हूँ कि उन ब्लॉक में अभी तक कुछ एरिया है जहाँ लैंड की लिटिगेशन बाकी है, तो वहाँ पे अभी तक सोसाइटी की तरफ से कोई काम नहीं किया गया। जब फ्यूचर में वहाँ पे काम होगा तो इंशाल्लाह जैसे इस चैनल पे वैसे अब रेगुलरली स्मार्ट सिटी के डिफरेंट सेक्टर्स की या डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स की आपको वीडियोस मिलती हैं, उसके हवाले से मैं डिटेल वीडियोस बना दूंगा ताकि मेंबर्स को इन जनरल आइडिया मिल सके कि उन्होंने जहाँ पे इन्वेस्टमेंट की है वो आज की डेट में कहाँ स्टैंड करती है। अगर हम देखें इन जनरल स्मार्ट सिटी के अंदर ये सेक्टर प्राइम वन की जो मेन रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर है, मेन रोड का इंफ्रास्ट्रक्चर तमाम सेक्टर्स को कनेक्ट करता है। अभी आपको ये सेक्टर डी और सेक्टर ई बिल्कुल एडजेसेंट आपस में नज़र आ रहे हैं। इनको कनेक्टिविटी के लिए जो रोड है, जो मेन रोड, जो लीनियर पार्क रोड है, वो रोड आपको राइट साइड पे नज़र आ रहा होगा। वो रोड ऑलरेडी जो है मुकम्मल है और कारपेट है। अगर आज की डेट पे आप साइड पे जाते हैं तो आप उसी रोड से एक्सेस लेके उस तरफ जाते हैं क्योंकि वो एरिया ऑलरेडी मुकम्मल है। अगर हम बात करें यहाँ से आपके 360 डिग्री व्यू की, तो व्यू आपका जो है वो बैकग्राउंड में आपको पहाड़ नज़र आ रहे होंगे। सेक्टर डी की एलिवेशन बहुत अच्छी है, काफ़ी एलिवेटेड है, काफ़ी हाइट पे है, तो आपको एक साइड से चहान डैम का व्यू मिलता है और दूसरी साइड से आपको बैक साइड पे जो जरार कैंप वाले पहाड़ हैं उनका व्यू मिलता है और मोटरवे के साथ जो खैरी मुरत रेंज है उसका व्यू मिलता है। अब आते हैं जी एंट्रेंस रोड के लेफ्ट साइड के। ये एक्सेस रोड वन है। एक्सेस रोड वन के लेफ्ट साइड वाला जो एरिया है जिसमें शुरू में जो है वो मरकज़ है, यानी एम ब्लॉक है। एम ब्लॉक में चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो फिजिकली आपको नज़र आ रहा है ज़मीन पे कि मोस्टली पार्ट ऐसा है जो अभी तक नॉन डेवलप है, एक पार्शियल पार्ट ऐसा है जिसकी ब्राउनिंग का काम हुआ है, बाकी मोस्टली पार्ट जैसे मैंने पहले बताया हुआ है। इस सेक्टर की मैंने सेपरेट वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने जिक्र किया था कि मोस्टली पार्ट जो अभी तक नॉन डेवलप है, शायद कोई छोटा सा पार्ट रहता हो कि जिसकी प्रोक्योरमेंट ना सोसाइटी कर सकी हो, तो ओवरऑल इन्होंने इस, इन सेक्टर्स में ये चार सेक्टर हैं, यहाँ पे मशीनरी को मूव ही नहीं किया, ताकि एज सच अगर मशीनरी को मूव करते हैं, डेवलपमेंट करते हैं, जो लैंड रहती है बाकी, तो जाहिर सी बात है जो उस लैंड के ओनर होंगे वो उस लैंड को हैवी प्राइस पे सेल करेंगे, महंगी प्राइस पे सेल करेंगे। इसलिए सोसाइटी की तरफ से इस तरह से मशीनरियों का ये एक यार्ड कह लें कि यहाँ पे एक मशीनरी पार्किंग के लिए जगह बनाई हुई है, जहाँ पे एक छोटा सा पेट्रोल स्टेशन या गैस स्टेशन भी है जो इन मशीनरी को डीजल वगैरह प्रोवाइड करता है। बाकी एज सच जो है इस साइड पे एज सच कोई एक्टिविटी नज़र नहीं आती। मोस्ट प्रॉब्ली एक्सेस रोड वन के लेफ्ट साइड पे भी society as soon as possible जितना जल्दी पॉसिबल हो सकेगा तो वहाँ भी काम का आगाज़ करेगी। क्योंकि मेंबर्स अब कह लें तकरीबन अगर सेवेंटी परसेंट मेंबर रोड के राइट साइड में है तो सेवेंटी फाइव सेवेंटी परसेंट तो नहीं होगा, लेकिन खैर सिक्सटी परसेंट अगर राइट साइड में है तो फोर्टी परसेंट आपके लेफ्ट साइड पर भी हैं, जिसमें जे के एल एम सेक्टर आता है। तो मेरा ख्याल है सोसाइटी को उन मेंबर्स का भी ख्याल करना चाहिए और उसको भी as soon as possible possession offer करना चाहिए ताकि यहाँ भी लोग कंस्ट्रक्शन का आगाज़ कर सकें। इस वक्त जो कंस्ट्रक्शन आपको मोस्टली नज़र आती है, जो मेंबर की तरफ से अपनी कंस्ट्रक्शन है, वो आपको ओवरसीज़ वन में नज़र आती है। और ओवरसीज़ वन में अभी टेन विलाज ऐसे हैं जिनको हैंड ओवर कर दिया गया है मेंबर्स को, यानी सी ब्लॉक के अंदर जो विलाज हैं हैंड ओवर कर दिया गया है। अच्छा, विला से याद आया, सोसाइटी की तरफ से एक लेटर भेजा गया था मेंबर को कि सितंबर 2023 में आपको पोजेशन ऑफर कर दिया जाएगा, लेकिन अभी भी सोसाइटी की तरफ से किसी मेंबर का विला जो है पोजेशन रेडी करने के बाद उसको पोजेशन का लेटर नहीं गया, क्योंकि विलाज जो हैं उनका काम अभी बहुत स्लो पेस से जारी है। जो उनके फिनिशिंग का काम हो रहा है वो ऐसा को तेज़ स्पीड से नहीं हो रहा कि आप कहेंगे बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। उसको उस पर सोसाइटी को फोकस करना चाहिए कि आपने फिजिकली मेंबर्स को लेटर भेज दिया हुआ है कि सितंबर में आप विला का पोजेशन ले लें, और विलास का पोजेशन जो है वो अभी रेडी भी नहीं हुआ। इनफैक्ट बहुत सारे विलास तो ऐसे हैं कि जिनका ग्रे स्ट्रक्चर अपनी जगह वैसे स्टैंड करता है, प्लस्तर ही हुआ हुआ है, अंदर जो पेंट वर्क होना है, अंदर जो इलेक्ट्रिसिटी का काम होना है, अंदर जो बाकी आपकी टाइल्स वगैरह लगनी है, बाकी जो फाइनल पेंट्स होने हैं, किचन की इंस्टॉलेशन होनी है, या आपकी इलेक्ट्रिसिटी इंस्ट्रूमेंट्स की इंस्टॉलेशन होनी है, वो तो अभी होनी बाकी है ना, तो उसमें एटलीस्ट दो तीन महीने का टाइम रिक्वायर्ड होगा। तो सोसाइटी को उस तरह भी फोकस करना चाहिए। ये जे के एल एम ब्लॉक की मैंने आपको वीडियो दिखा दी है। बीच में सिल रिवर आता है, सिल रिवर के लेफ्ट साइड पे executive block है और executive block के बिल्कुल अपोजिट साइड पे आपको गोल्फ कोर्स नजर आता है। याद रहे कि आने वाले दिनों में गोल्फ कोर्स के विलास की भी लॉन्चिंग होगी, जिसमें चार कनाल का विला 25 करोड़ रुपीज़ में लॉन्च किया जाएगा और दो कनाल का जो विला है वो यहाँ पे 14 करोड़ में लॉन्च किया जाएगा। चार कनाल के विला का covered area I think 8000 square feet है और दो कनाल वाले विला का आई थिंक छः हज़ार something square feet covered area है। तो ये भी आने वाले दिनों में एक नई प्रोडक्ट होगी जो मार्केट में आएगी। So this was it from day. अगर आपको कैपिटल स्मार्ट या लाहौर स्मार्ट या बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर वीडियो अच्छी लगे तो please like comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।